आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम kanhaji के लिए pagdi बनाकर तैयार करेंगे। pagdi दो हिस्सों में बनाई जाएगी। पहला हिस्सा ये वाइट कलर का है और दूसरा मैरून कलर का। वाइट कलर की ऊन से हम दस नंबर की salai में पैंतीस फंदे डाल लेंगे। पैंतीस फंदे डालकर हम पहली salai उल्टी उल्टी बुनेंगे। पूरी salai को हम उल्टा ही बुनेंगे। इस तरह से हम पूरी salai को उल्टा उल्टा बुन लेंगे। पूरी salai उल्टा बुनने के बाद हम अगली salai भी उल्टी उल्टी ही बुनेंगे। एक फंदा हम बिना बुना उतार लेंगे। शुरू का फंदा हम हर salai में बिना बुना उतारेंगे। इस तरह से हम इस salai को भी उल्टा उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से हम चार salai बनाएंगे, दो उल्टी और दो सीधी। दो salai बन चुकी है। अब हमने तीसरी salai भी कंप्लीट कर ली। चौथी salai उल्टी हम फिर उल्टी उल्टी बुनेंगे। पूरी रो को हम कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह से हम kanhaji ki pagdi बनाएंगे जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है। अब ये दो धारी बनकर तैयार हो गई हैं, यानी कि हमने चार salai बनाई है। अब हम अगली salai को सीधा सीधा बुनेंगे। सीधी salai को हम पूरा सीधा सीधा बुन लेंगे और उल्टी salai को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, यानी कि दो salai सीधी सीधी हो जाएंगी। इस तरह से हम पूरा इसको कंप्लीट कर लेंगे। उल्टी salai को हम उल्टा उल्टा ही बिनेंगे। इस तरह से हम उल्टी रो को पूरी को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह से हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। दो धारी बनकर तैयार हो गई है और दो सीधी salai हमने कर ली है। अब अगली salai को हम एक फंदा बिना बुना उतारेंगे और पूरी salai को हम उल्टा उल्टा ही बुन लेंगे। पूरी रो कंप्लीट होने पर ये इस तरह से बनकर तैयार होगा। ये जो उल्टी उल्टी धारी हैं ये तीन लाइनें बनेंगी और दो सीधी सीधी की पांच बनकर तैयार हो जाएंगी। अब हम फंदों को घटाएंगे। एक फंदा उतार लेंगे, दो का एक, दो का एक करते हुए फंदों को आधा कर लेंगे।
दो फंदों का एक बनाते हुए हम सभी फंदों को आधा कर लेंगे। उल्टी सलाई हम सीधी उल्टी उल्टी ही बिनेंगे, उसमें कोई फंदा नहीं घटाएंगे। एक फंदे को हमने बिना बुना उतार लिया है, बाकी सलाई को हम उल्टा उल्टा ही बुन लेंगे, इसमें हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे। अब अगली सलाई में हम फिर दो का एक करेंगे। सभी फंदों को हम दो का एक दो का एक करते हुए जाएंगे, जिससे ये फंदे फिर आधे रह जाएंगे। सलाई को कंप्लीट करेंगे। पूरी रो पूरा हो जाने पर हम उल्टी रो को फिर सीधा सीधा ही बुन लेंगे, उसमें कोई फंदा हम नहीं घटाएंगे। इस तरह से फंदे कम हो गए हैं। अब हम पिछली वाली रो हमने उल्टी उल्टी बुन ली है। अब अगली रो में फिर हमने दो का एक दो का एक कर लिया है। अब सात फंदे बचे हैं, इनको हम घटा देंगे। दो का एक करते हुए सलाई पर उस फंदे को डालकर फिर दो का एक, फिर सलाई पर घटा हुआ फंदा डालकर फिर दो का एक, इस तरह से हम पूरे फंदे घटा लेंगे। ऊन को फंदा बड़ा करके उसमें को निकाल देंगे। ऊन को काट कर हम इसे सुई में डाल लेंगे। अब हम मैरून कलर की ऊन लेंगे, उसमें अट्ठारह फंदे डालकर उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये हम पगड़ी के ऊपर जो लगेगा उसको बना रहे हैं, पगड़ी का दूसरा हिस्सा यानी कि उसको हम मैरून कलर से बना रहे हैं। इस तरह से हम पूरी रो को उल्टा उल्टा बुन लेंगे और हम इसी तरह से डिजाइन बनाते हुए साढ़े पाँच सेंटीमीटर इसको बना लेंगे, यानी कि ये उल्टी जो धारियाँ हैं ये पाँच बनेंगी और सीधी चार। पूरा बनाकर हमने तैयार कर लिया है। सुई में धागा डाल लिया। अब धागे को हम इस तरह से ऊपर की तरफ ले जाएंगे। ऊपर का हिस्सा हम बड़ा रखेंगे और नीचे का कम। तीन रो छोड़कर चौथी रो में हम इस तरह से सुई को डालते हुए इस तरह से हम सुई डालेंगे। इस तरह से जैसे सिलाई करते हैं पूरे में डाल लेंगे और फिर उनको खींच देंगे। खींचकर हम इसको अच्छे से बांध देंगे और इसको यहाँ से हम पक्का कर देंगे। ये कुछ इस तरह से बनकर तैयार हो गई है। ये पगड़ी के ऊपर लगेगा।
छोटा भाग नीचे की तरफ आएगा और बड़ा भाग ऊपर की तरफ लगेगा। दोनों हिस्से बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। ऊन को कैंची की हेल्प से काट लेंगे। इस तरह से बनकर तैयार हो गया है। पहला हिस्सा इस तरह से बना था नीचे वाला। अब हम इसके एक किनारे में इस तरह से सुई डालकर ऐसे सलाई में सुई डालते हुए नीचे तक आएंगे। छोटा छोटा टाँके लगाकर हम इसको पूरे सुई से करेंगे और फिर ऊन को खींच लेंगे। ऊन को खींचने पर ये इस तरह से हो जाएगा। अब हम सुई को फिर वापस ले जाएंगे ऊपर की तरफ, इसी तरह से डालते हुए। इस तरह से हम सुई को डालते हुए ऊपर की तरफ ले जाएंगे। हम सुई को ऊपर की तरफ ले आए हैं। अब हम इसको इस तरह से लगाएंगे। छोटा हिस्सा हम नीचे करेंगे और बड़े वाला ऊपर करेंगे। इस तरह से हम इसको इस तरह से सील लेंगे। अच्छी तरह से करके हम दूसरी तरफ का सफ़ेद वाले पार्ट को आगे की तरफ से फिर सुई की हेल्प से इसी तरह से टाँके लगाएंगे और उनको खींच लेंगे। इस तरह से टाँके लगाकर हम उनको खींच लेंगे। फिर हम उनको ऊपर की तरफ ले जाएंगे। अब हम सुई को इस तरह से निकाल कर ऊपर की तरफ ले जाएंगे। अब हम पीछे की तरफ सिलाई करेंगे। दोनों को हम अच्छी तरह से सील लेंगे। ये सील कर तैयार हो गई है। अब हम आगे से भी इसको अच्छे से कर लेंगे, सफाई से करें। अब हम इसके बीच में कोई बटन, कोई मोती या कोई लटकन इस तरह से लगाएंगे, जैसे पगड़ी पर लगाई जाती है। इसके दोनों किनारे हम इस तरह से सीलेंगे नीचे की तरफ, जिससे यह लगना दिखाई पड़े। छोटे छोटे टाँके लगाकर हम इसको सील लेंगे।
जैसे आपको आसानी हो वैसे आप सिलाई कर लें। इस तरह से दोनों साइड से हमने इसको सील लिया है। अब हम इस पर ये फ्लावर लगाएंगे। आप इस पर कोई मोती या कोई लटकन लगा सकते हैं। मैंने इस पर ये फ्लावर लगा दिया है, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। पगड़ी बनकर तैयार हो गई है। अब सुई को नीचे निकाल कर कैंची की हेल्प से हम इस धागे को भी काट देंगे। पगड़ी इस तरह से बनकर तैयार हो गई है। kanhaji ki pagdi हमने बना ली है। अगर आपको ये पगड़ी पसंद आए आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। पगड़ी कुछ बनकर इस तरह से लगेगी और सिर पर रखकर इस तरह से लगेगी। kanhaji ki pagdi बनकर तैयार हो गई है।